हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानेंगे जो हमारे बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। अगर इन प्रश्नों को अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो सबसे पहले ये बताना चाहते हैं कि इन प्रश्नों को आप अपने एक कॉपी पर उतारिए और दो से तीन बार इसे पढ़ते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला नंबर प्रश्न। तो यहाँ पे पहला नंबर प्रश्न दिया हुआ है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियमों को लिखें। तो सबसे पहले लिखेंगे कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के निम्नलिखित नियम है। यहाँ पे फर्स्ट नंबर देखेंगे कि प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की उत्सर्जन दर तीव्रता के समानुपाती होता है। और दूसरा में देखेंगे कि प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की महत्तम गतिज ऊर्जा तीव्रता पर निर्भर नहीं करती है। यहाँ पर तीव्रता के समानुपाती होती है तो यहाँ पर यहाँ पे गतिज ऊर्जा जो कि तीव्रता पर निर्भर नहीं करती है। और तीसरा देखेंगे कि प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की महत्तम गतिज ऊर्जा आवृत्ति पर निर्भर करती है। चौथा देखेंगे कि जब धातु सतह पर देहली आवृत्ति से कम आवृत्ति का प्रकाश पड़ता है तो किसी प्रकार के इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन नहीं होता है। जब जब किसी धातु पर देहली आवृत्ति से कम आवृत्ति का प्रकाश जब पड़ता है तो उससे इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन नहीं होता है, यानी कि जिस तरह वह रहता है उसी तरह रह जाता है। और पांचवा नंबर देखें कि जब धातु सतह पर प्रकाश पड़ता है तो बिना समय पश्चात के इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होने लगता है। नेक्स्ट प्रश्न है दिया है कि आवेशों के गुणों को लिखें। तो सबसे पहले लिखेंगे कि आवेश के निम्नलिखित गुण है। यहाँ फर्स्ट नंबर देखेंगे कि, कि आवेश धनात्मक एवं ऋणात्मक होता है, आवेश संरक्षित होता है, आवेश योगात्मक होता है, आवेश क्वांटमीकृत होता है। तो वहीं पांचवा है आवेश द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। नेक्स्ट नंबर प्रश्न के कूलम्ब के नियमों को लिखें। तो कूलम्ब के नियम लिखेंगे किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण बल आवेशों के मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती तथा बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसलिए एफ समानुपाती Q one into Q two upon R square, या इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि एफ समानुपाती एक अपॉन आर स्क्वायर. नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे यहाँ प्रश्न है कि विद्युतीय क्षेत्र क्या है? तो किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें कोई प्रतिकर्षण बल का अनुभव करते हैं उसे ही विद्युतीय क्षेत्र कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित करें। इसमें देखेंगे कि एकांक धन परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल को ही विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। इसका एसआई मात्रक न्यूटन प्रति कूलम्ब होता है। इसका विमीय सूत्र होगा एम एल टी के power minus three A inverse. यहाँ पे वेक्टर ई बराबर होता है vector F upon Q naught, इसका गणितीय रूप है। नेक्स्ट ना प्रश्न है, प्रश्न है कि कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल क्यों कहा जाता है? ये भी वीवीआई है। तो दो आवेशों के बीच लगने वाला कूलाम्बिक बल की दिशा दोनों आवेशों के केंद्र को मिलाने वाली रेखा की ओर होता है, इसलिए कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल भी कहते हैं। दो आवेशों के बीच लगने वाला कूलाम्बिक बल की दिशा दोनों आवेशों के केंद्र को मिलाने वाली रेखा को ही रेखा की ओर ही होता है, इसलिए कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल भी कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत विभव को परिभाषित करें। तो एकांक धनावेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य को ही विद्युतीय विभव कहते हैं। यह एक अदिश राशि है, इसका मात्रक जूल प्रति कूलम्ब होता है। इसका विमीय सूत्र होता है एम एल स्क्वायर टी के power minus three A inverse. Next प्रश्न है, ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये समविभवी तल क्या है? तो इसमें देखेंगे कि विद्युत क्षेत्र में खींची गई वह तल जिसके प्रत्येक बिंदु पर विद्युत विभव का मान समान होता है, समविभवी तल कहलाता है। विद्युत क्षेत्र की दिशा विद्युत क्षेत्र के लंबवत होती है। तो दोस्तों आज का महत्वपूर्ण सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और इस चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।